इस वीडियो में ये देखेंगे 100% blockage kya hota h और उसका इलाज क्या होता है। हार्ट को ब्लड सप्लाई करने वाली arteries में जब blockage आ जाता है और वो पूरी की पूरी नस बंद हो जाती है तो उसको 100% blockage बोलते हैं। ये 100% blockage दो तरह से होता है। एक ऐसी कंडीशन रहती है जब आपकी आर्टरी में एकदम सडन ब्लड का थक्का जम जाता है और एकदम से ब्लड सप्लाई और ऑक्सीजन सप्लाई रुक जाती है। इस कंडीशन को हार्ट अटैक बोलते हैं। और ऐसी कंडीशन में हार्ट की जो ब्लड सप्लाई वो कम्प्लीटली बंद हो जाती है और हार्ट का वो पार्ट है डैमेज होने लग जाता है, जिसके कारण पर्सन को छाती में दर्द है, सांस लेने में दिक्कत होना, घबराहट, बेचैनी, पसीना, इस तरह के सिम्टम आने लग जाते हैं। इस कंडीशन को एक्यूट हार्ट अटैक बोलते हैं। ऐसी वाली कंडीशन में उस 100% blockage को तुरंत खोलना रहता है ताकि ब्लड की सप्लाई दोबारा से चालू हो जाए और मरीज़ को आराम मिल जाए और उसके हार्ट को डैमेज होने से बचाया जा सके। तो इसके लिए पेशेंट का Angiography किया जाता है, उसमें जिस नस में blockage है वहाँ पे उसमें स्टंट लगाया जाता है और उसको स्टंट लगा के नस को ओपन कर दिया जाता है और ब्लड सप्लाई को चालू कर दिया जाता है। ये एक कंडीशन है 100% blockage की, जो कि एकदम से अचानक हुई और इसमें एंजियोप्लास्टी से पेशेंट को बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। दूसरी एक कंडीशन होती है जिसमें 100% blockage होता है, लेकिन वो एकदम से सडन नहीं होता, वो धीरे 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 blockage बढ़ता है। ऐसी वाली कंडीशन में जो खून का थक्का या जो blockage होता है वो एकदम हार्ड हो जाता है, उसमें कैल्शियम जमा हो जाता है, तो वो इजीली ओपन भी नहीं होता है, वो लंबे टाइम तक बना रहता है। मिनिमम उसको तीन महीने से ज़्यादा का ड्यूरेशन मानते हैं कि तीन महीने से ज़्यादा यदि blockage है तो वो क्रोनिक blockage हो गया है। ऐसे क्रोनिक blockage में जो नस बंद हुई है उसके अलावा जो दूसरी नसें हैं उनसे कुछ ब्लड की नई नई ब्लड वेसल्स बन जाती हैं और उनके थ्रू ब्लड की सप्लाई होने लग जाती है। जिस एरिया को ब्लड की सप्लाई नहीं हो रही थी तो उनको कोलेटरल्स बोलते हैं या नेचुरल बाईपास बोलते हैं। लेकिन वो इतना ही ब्लड सप्लाई करते हैं जब आप रेस्ट में रहते हैं, जब आपको ठीक रहता है, कोई लक्षण नहीं आएंगे। लेकिन जैसे आप कुछ एक्सरसाइज करेंगे तो आपको फिर चेस्ट पेन है या सांस लेने में दिक्कत ऐसा हो सकता है। तो इस तरह के blockage के Treatment के लिए आपको मेडिसिन स्टार्ट की जाती हैं, जिसमें आपकी एस्प्रिन है, क्लोपिडोग्रिल है, स्टेटिन मेडिसिन्स रहती हैं, बीटा ब्लॉकर्स रहते हैं, नाइट्रेट मेडिसिन्स रहती हैं। यदि इन मेडिसिन से आपको सिम्टम में रिलीफ है, आप अपनी डे टू डे वर्क अच्छे से कर पा रहे हैं, तो आपको मेडिसिन पे रखा जाता है। लेकिन यदि आप मेडिसिन ले रहे हैं उसके बावजूद भी आपको सिम्टम्स आते रहते हैं तो फिर उस ब्लॉक को खोलना रहता है। खोलने के लिए या तो एंजियोप्लास्टी करना रहता है या फिर बाईपास करना रहता है। तो ऐसे वाले केसेज में एंजियोप्लास्टी करना काफ़ी मुश्किल रहता है, क्योंकि जो blockage रहता है वो पूरा हार्ड रहता है, उसमें कैल्शियम जमा रहता है, तो वायर इजीली उसमें वायर पास नहीं होता है। लेकिन अब ऐसे ऐसे वायर, हार्ड वायर आ गए हैं, टेक्निक आ गई हैं, कुछ मशीन्स आ गए हैं, जिसके कारण ये जो सीटीओ वाले रहते हैं, क्रोनिक blockage वाले लीजन है, उनमें भी एंजियोप्लास्टी करना आसान हो गया है।
और यदि बाईपास करना रहता है तो उसमें जहाँ blockage है उस जगह को तो छेड़ते नहीं है, लेकिन उसके ऊपर और नीचे की तरफ एक शरीर से दूसरी नस का टुकड़ा लेते हैं और उसको कनेक्ट कर देते हैं और बाईपास सप्लाई चालू हो जाती है। तो इस तरह यदि 100% blockage है तो वो देखना पड़ता है कि वो एक्यूट हुआ है यानी अभी एकदम सडन हुआ है या फिर लंबे टाइम से blockage बना हुआ है, उसके आधार पर उसका Treatment किया जाता है।